So what is reference type in Java, इसे समझते हैं। तो रेफरेंस टाइप का जो बेसिक पर्पस है वो ऐसा है कि जैसे जब हम प्रिमिटिव डिफाइन करते हैं, integer x equals to hundred लिखते हैं, तो वो अपने पास एक वैल्यू कंटेन करता है। लेकिन जब हम string y equals to Amit ऐसे स्पेसिफाई करते हैं तो ये एक रेफरेंस स्टोर करता है। देखो डिफरेंशिएशन क्या है, जब हमने ऐसा लिखा इंट, तो जैसे मैंने यहाँ पर स्पेसिफाई किया दिस इज इंट, तो इंट जो है वो एक रिजर्व वर्ड है, कीवर्ड है यहाँ पर, राइट, जिसका एसेंस ये है कि वो बताता है कि ये इंट है और इसके पास कैपेसिटी है चार बाइट की इंफॉर्मेशन स्टोर करने की। तो इसका मतलब जब आपने इस एक्स को, को हंड्रेड दिया तो उसने अपने पास वैल्यू स्टोर कर ली, so it contain the value, so this is the value which it contain. जब मैंने ऐसा लिखा string y equal to Amit, है ना, जब मैंने ऐसा लिखा तो इसने क्या किया, इसने एक मेमोरी बनाई जिसके अंदर अमित को स्टोर किया, उसे बोलना शुरू किया जो बनाया circle it is a object. अगर हम ऑब्जेक्ट नहीं जानते तो हम ऑब्जेक्ट को इस मूवमेंट के लिए समझ सकते हैं कि वो आपके कैरी बैग की तरह है, तो हम समझ लेते हैं एक बैग है और बैग के अंदर अमित है, राइट, और उस बैग का एक हैंडल है, उस हैंडल को हम बोल रहे हैं उसका एड्रेस है, राइट। तो हमारे पास वो 88 है, तो एक्स के पास बेसिकली क्या है, 88 है, जिससे वो इस एड्रेस से होते हुए इस वैल्यू तक पहुंच सकता है। इसका मतलब बैग के अंदर पेन है तो उसे निकाल सकता है, बैग के अंदर लैपटॉप है तो उसे निकाल सकता है। तो पहले बैग तक पहुंचना पड़ेगा, फिर उसके अंदर की वैल्यू को हम निकाल पाएंगे। तो हम बोल रहे हैं कि वाई जो है हमारे पास वो भी एक वेरिएबल ही है, वाई भी एक वेरिएबल ही है, लेकिन ये क्या स्टोर कर रहा है, रेफरेंस। इसलिए हम बोल रहे हैं ये एक रेफरेंस वेरिएबल है, क्योंकि अपने पास क्या स्टोर कर रहा है, reference. That's why we are using a word called reference variable, जो रेफरेंस स्टोर करने के लिए बने हैं। तो इसके साथ जो स्ट्रिंग है वो क्या है, वो क्लास है। तो this is a class name. तो फर्क ये हुआ कि इंट जो था आपका प्रिमिटिव टाइप था, उसका नेचर ही है वैल्यू स्टोर करना, लेकिन क्लास के साथ जो वेरिएबल आप डिफाइन करते हो वो हमेशा बने हैं रेफरेंस प्रिजर्व करने के लिए। दैट्स वाई इसे हम बोल रहे हैं इट्स अ रेफरेंस टाइप। तो रेफरेंस टाइप बिल्कुल ऐसा काम कर रहा है जैसे सी में हमारा पॉइंटर काम कर रहा था, एड्रेस प्रिजर्व कर रहा था, ऐसे ही ये हमारे पास काम कर रहा है। तो string is a one of the example of reference type. तो ये हमें समझ में आता है ये रेफरेंस टाइप का एग्जाम्पल। ऐसे ही और भी बहुत से एग्जाम्पल है, जैसे कि अगर मैं डेट निकालना चाहता हूँ सिस्टम में, तो मैंने यहाँ लिख दिया न्यू डेट, तो डेट नाम से भी क्लास है। अगर हम इस पर कर्सर लेके जाएं तो यहाँ पर क्विक फिक्स में हम इसे इंपोर्ट कर सकते हैं, जावा डॉट यूटिल में मिलती है हमें डेट, जिससे हम सिस्टम की डेट प्रिंट करा सकते हैं। तो जब मैं लिखा यहाँ पर न्यू डेट, तो इससे क्या हुआ, न्यू बेसिकली एक कीवर्ड है। तो अगर हम न्यू को समझें New is a keyword और इसका यूज क्या है, and it is use to allocate a memory. तो ये बिल्कुल ऐसा काम करता है, अगर हमने सी लैंग्वेज पढ़ी तो सी के अंदर मैलॉक फंक्शन की तरह काम कर रहा है। जैसे सी में मेमोरी एलोकेट करने के लिए मैलॉक होता है, यहाँ पर हमारे पास न्यू नाम से कीवर्ड होता है जो मेमोरी एलोकेट कर रहा है। किसके लिए कर रहा है? डेट के लिए कर रहा है। Date at the end class है, तो उसने यहाँ से न्यू डेट से एक ऑब्जेक्ट बनाया। तो इसका मतलब जब हमने string y equal to Amit लिखा था, इससे भी ऑब्जेक्ट ही बन रहा था, लेकिन हम बोलेंगे दिस इज ऑब्जेक्ट क्रिएशन हो रही है किसके थ्रू? स्ट्रिंग लिटरल वाले स्टाइल के थ्रू। लेकिन यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्रिएशन हो रही है न्यू ऑब्जेक्ट के थ्रू, राइट। तो न्यू के थ्रू हम नया ऑब्जेक्ट बनाकर आ पा रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर डेट के पास क्या, डेट के पास भी एड्रेस है जहाँ पर डेट क्रिएट हुई है। तो एक बार अगर हम डेट को प्रिंट कराएं और इसी तरीके से हम वाई को प्रिंट कराएं तो दोनों केस में वैल्यू मिलेगी, एड्रेस नहीं मिलेगा। जावा हमें एड्रेस नहीं देगा, राइट। वो हमें क्या देगा, इसकी सिर्फ वैल्यू देगा। तो अब अगर हम इधर जाते हैं, इसको हम क्लियर करते हैं और यहाँ जाकर we do Java C ref demo करते हैं, डॉट जावा करते हैं। इसको मैं एक बार यहाँ से सी डी बेसिक्स में ले जाता हूँ, इसे क्लियर कर देता हूँ और यहाँ से पहुँच के we just write it down ref demo dot Java और जावा रेफ डेमो, ऐसा मैं लिखा और हमें आउटपुट दिखा। देखो, so it is giving you date और it is giving you this value. तो हमें समझ में आया कि अगर रेफरेंस टाइप की बात करा जाए तो reference type store the address of an object which is created in the heap memory, right? तो जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं, तो हीप बेसिकली क्या है, it is a memory area, ये एक मेमोरी एरिया है which contain the reference, या मैं बोलूँ which contain the objects. जितने भी ऑब्जेक्ट्स बनेंगे वो सब यहाँ स्टोर होंगे, राइट। तो इसका मतलब आप ऐसा हो सकते हो कि जब हमने लिखा string y equal to Amit, तो यहाँ पर कुछ ऐसा हुआ है कि हमारे पास एक मेमोरी एरिया जिसे हम बोल रहे हैं हीप, और ये मेमोरी एरिया किसकी वजह से आया, जब हमने जावा के प्रोग्राम को चलाया तो जावा के प्रोग्राम ने अं-, अंदर से जेआरई को चलाया, जेआरई ने अंदर से जाके जेवीएम को चलाया, जेवीएम ने जाके हीप बनाया। जब हीप बना तो उसने बोला कि अगर आपने अमित लिखा तो अमित भी हीप में गया, और जब आपने न्यू डेट करी तो जो डेट बनी होगी यहाँ पर वो भी हीप में गई है, और इसका भी एक एड्रेस रहा होगा, मान लो 88, इसका एड्रेस रहा होगा 99, तो y के पास आ गया 99 और डेट के पास आ गया 88, राइट। इस तरीके से उसने रेफरेंसेस रखे हैं।